नमस्कार। आंध्र प्रदेश राज्य के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए योग्य, खुले दिमागी और दृढ़ संकल्प से परिपूर्ण ये कोई और नहीं Nara Lokesh हैं, जो कि आईटी और एवं कम्युनिकेशन पंचायत राज और रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री एन Chandrababu Naidu के पुत्र होने के कारण भी उन्हें अब तक कोई विशेष लाभ नहीं मिला, लेकिन इस युवा मंत्री के पास कार्नेगी मेलन और स्टैनफोर्ड की डिग्री के साथ साथ जनता के साथ जुड़ते समय युवा राज्य के लिए अरब डॉलर का सपना था। हाल ही में समाप्त हुए Vizag Fintech Festival के दौरान दिए गए एक इंटरव्यू में मंत्री ने उनके परिवार और उनके पिता और राज्य के लिए उनकी महत्वपूर्ण योजनाओं पर वाइड स्प्रेड कन्वर्सेशन किया। उन्होंने कहा कि आप जो कर रहे हैं उसमें अपना दिल रखना बहुत महत्वपूर्ण है। राज्य को 2014 में विभाजित किया गया था और उस समय दक्षिण भारत में पर कैपिटा इनकम सबसे कम थी, जो कि सालाना बेरासी से तिरासी हज़ार रुपये थी। पिछले चार वर्षों में भारत की एवरेज पर कैपिटा ग्रोथ 25 से सत्ताईस हज़ार रुपये रही है और हमारी ग्रोथ 45 से साठ हज़ार रुपये हो गई है, जो कि एक बड़ी टक्कर है। इसका कारण बहुत स्पष्ट है, यह श्री नायडू की वजह से हो सका है। हमारे पास श्री नायडू के रूप में एक महान ब्रांड एम्बेसडर है। उन्होंने कहा कि जिन्हें अपने कार्यकाल में इंडस्ट्रीज और हमारे लिए बहुत कॉन्फिडेंस दिखाया, जिसने वास्तव में काम भी किया। हमने आईटी में मार्क्यू नाम आकर्षित किए हैं, जैसे कि एच सी एल, कंड्यूएंट, पेटीएम, डिलॉइट और जोहो ऑटोमोटिव। हमारे पास सुजुकिया मोटर्स और भारत की एकमात्र सबसे बड़ी एफडीआई अपोलो टायर्स और साथ ही भारत फोर्ज और एशियन पेंट्स भी है। हमने आंध्र प्रदेश राज्य में 216 मीडियम को लार्ज इन्वेस्टमेंट्स में कन्वर्ट कर दिया है। उनके इस बयान से ये पता चलता है कि आंध्र प्रदेश को ऐसे ही IT hub नहीं कहते, वहाँ के आईटी मिनिस्टर ने इसके पीछे बहुत मेहनत की है। वहीं श्री नायडू ने भी इसके लिए अपना काफ़ी बड़ा योगदान दिया है, जिसके लिए उनके बेटे उनकी तारीफ करते नहीं थक रहे हैं। उन्होंने इस इंटरव्यू में अपने कड़े संघर्ष को भी साझा किया और हमें प्रेरणा दी कि अगर किसी चीज़ को मन से ठान ले तो उसे पूरा करने से कोई नहीं रोक सकता। Nara Lokesh के इस संदेश से ये पता लगता है कि भारत में सबसे खुशहाल राज्य में से आज एक है आंध्र प्रदेश और आने वाले समय में इसे और ग्रोथ मिलेगी। Thank you so much, keep watching Todez for more videos. अगर आप हमारा चैनल यूट्यूब पे देख रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और अब आप हमारे Todez ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। Thank you.